नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी सैमसंग मोबाइल पर जो आपका सैमसंग अकाउंट है आप उसका पासवर्ड कैसे चेंज कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पे मैं आपको वो सेटिंग करके बताने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपके पास भी सैमसंग अकाउंट है और दोस्तों यदि आप सैमसंग अकाउंट का जो पासवर्ड है उसको आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, ठीक है। यदि आप जानना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पर वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा देख लीजिएगा और फॉलो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो प्रोसेस है उसको आप कर लीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक कर दीजिएगा। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आप यहाँ पर जो है यहाँ पर दोस्तों यदि आप जो है सैमसंग अकाउंट का जो पासवर्ड है उसको चेंज करना चाहते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले जाना होगा सेटिंग पर। सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे आपको आना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जाना है अकाउंट्स पे, अकाउंट एंड बैकअप। उसके बाद दोस्तों क्लिक कीजिए अकाउंट्स पे। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आपका सैमसंग अकाउंट शो करेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जाना होता है। तो यहाँ पर आप जाइए। यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, यहाँ पर जाइए। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है चेंज पासवर्ड, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जाके दोस्तों पासवर्ड को चेंज कर देना है। तो आप दोस्तों यहाँ पर कॉन्फर्म क्लिक कीजिए। कॉन्फर्म क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको दोस्तों यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। आपका पुराना पासवर्ड आपको यहाँ पर ऐड करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं मेरा जो पुराना पासवर्ड है उसको ऐड कर देता हूँ, ठीक है। P A S H A R M A eight one, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हो गया मेरा ऑल पासवर्ड, करंट पासवर्ड, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आते ही यहाँ पर न्यू पासवर्ड। तो न्यू पासवर्ड दोस्तों यहाँ पर मैं फिर से बढ़ देता हूँ एम्पोरियम। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं सेम तरीके से भरता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हो गया। उसके बाद दोस्तों दोबारा से आपको यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए भरना होता है। यदि पासवर्ड यहाँ पर दोस्तों रॉन्ग हो जाते हैं तो यहाँ पर आप कंफर्म नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए देखते हैं एट फाइव। तो यहाँ पर दोस्तों पासवर्ड तो मैंने सेट कर लिया, लेकिन दोस्तों मुझे भी यहाँ पर पता नहीं कि पासवर्ड मैंने यहाँ पर सही सही टाइप किया या फिर कोई मिस्टेक हो गया, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर टाइपिंग का मिस्टेक होते रहते हैं, तो कंफर्म करके देखते, ठीक है। तो प्लीज़ कंफर्म योर पासवर्ड बता रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों पासवर्ड को यहाँ पर और क्या कंफर्म करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों इसको दोबारा से हम चेंज करते, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों S H A R M A, तो यहाँ पर दोस्तों हो गया पासवर्ड, ठीक है। दोबारा से हम ट्राई करते हैं। तो कंफर्म यहाँ पे कर दिया। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं पासवर्ड चेंज कम्प्लीटली। उसके बाद कंफर्म करते हैं। तो कंफर्म करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं पासवर्ड चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो अकाउंट है वो लॉग आउट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर दोबारा से लॉगिन करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों E M P O R I U M, उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों पासवर्ड जो है ठीक हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पर साइन इन कर देना है। तो साइन इन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो अकाउंट है वो दोबारा से लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पूरा यहाँ पर इसको टिक करके एग्री कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो अकाउंट है वो अभी लॉगिन हो रहा है, साइन इन हो चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों ये प्रोसेस रहता है, ठीक है। यदि आप जो है सैमसंग अकाउंट का पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो ये प्रोसेस आप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों भले प्रोसेस थोड़ा लंबा है लेकिन दोस्तों आसान ही है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप चेंज कर सकते हैं इसी प्रोसेस को फॉलो करके। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.